पक्खा, कूलर, एसी वगैरह कोई भी चीज़ की ਲੋੜ पड़ेगी वो हम सारी किसानों के वास्ते पूरी करेंगे।
नमस्कार दोस्तों, आप देखना शुरू कर चुके हैं RealnewsHaryana और मैं आपके साथ करण सिंह समैन। किसान आंदोलन को आज लगभग पचहत्तरवां दिन है और किसान है जो लगातार आंदोलनरत हैं, लेकिन प्रधानमंत्री द्वारा राज्यसभा के अंदर लगातार बयानबाजी की जा रही है। अगर कानून कहीं गलत हैं तो उनके अंदर संशोधन किया जा सकता है। तो आज हम पहुंचे हैं किसान संघर्ष समिति तलवाड़ा। किसान संघर्ष समिति तलवाड़ा से जानते हैं उनकी आगे की क्या-क्या रणनीतियां हैं। सर नमस्कार।
नमस्कार सर जी।
सर पहले तो आप अपना नाम बताइए और किसान संघर्ष समिति में आपका क्या पद है वो बताइए।
मेरा नाम जगसीर सिंह जग्गी महल, गांव तलवाड़ा, तहसील टोहाना, डिस्ट्रिक्ट फतेहाबाद से हूँ और मैं गांव तलवाड़ा की किसान संघर्ष समिति का प्रधान पद पे जो दावेदार हूँ।
तो सर आप किसान संघर्ष समिति के तलवाड़ा से प्रधान हैं, तो इन कानूनों के बारे में क्या कहना चाहते हैं?
सर जो ये खेती के जो सरकार ने चार कानून, तीन कानून जो हमारे किसानों के ऊपर थोपे हैं, इनका किसानों को में कहीं कोई फ़ायदा नहीं दिख रहा और ना ही किसानों के फ़ायदे के ऊपर इन्होंने जो ये कानून बनाए हैं ना ये उनके लिए फ़ायदा है, क्योंकि यदि एमएसपी की गारंटी नहीं रहेगी, मंडी हमारी है जो मंडी सिस्टम नहीं रहेगा तो किसान नहीं रहेगा, किसान नहीं रहेगा तो ये जहान भी नहीं रहेगा। हम नहीं चाहते, सरकार कह रही है कि आप इसमें एक तरफ तो वो कह रहे हैं कि ये बिल बहुत अच्छे हैं, किसानों के फ़ायदे के लिए बनाए गए हैं, और दूसरी तरफ वही सरकार मान रही है कि इसमें जो गलतियां हैं आप उसमें सुधार करवा लो, लेकिन इसमें ये बिल में किसान का कहीं भी कोई फ़ायदा नहीं है, सिर्फ बड़े उद्योगपतियों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए और अनाज को भंडारों में, जो अमीरों के भंडारों में, गोदामों में भेजने के लिए ये कानून बनाए गए हैं। चाहे उसमें ज़रूरी अधिनियम वस्तु एक्ट हटाया गया हो, चाहे उसमें ये कॉन्ट्रैक्ट खेती हो, चाहे वो जो, जो भी बिल बना रहे हैं, ये तीनों बिल किसान के विरुद्ध हैं और आम जनता के विरुद्ध हैं। जैसे मंडी में अनाज नहीं जाएगा तो हैपड़ एफसीआई जो सरकारी एजेंसियां हैं वो अनाज नहीं खरीद पाएंगी, वो अनाज नहीं खरीद पाएंगी तो वो मिड डे मील भी नहीं सप्लाई कर पाएंगी। इसका असर पूरी जनता पर पड़ने वाला है, इसलिए पूरी जनता इस आंदोलन के साथ है। और जब तक हमारी जो ये पांच काले कानून रद्द और एमएसपी की गारंटी की मांग पूरी नहीं होती तब तक हमारा आंदोलन हर गांव की तरफ से, हर शहरों की तरफ से ऐसे ही चलता रहेगा और इसको भरपूर समर्थन मिलता रहेगा।
सर बात करें राकेश टिकैत की, गुरनाम सिंह चढूनी जो हरियाणा से हैं, संयुक्त मोर्चा के प्रधान भी हैं, लगातार गांव-गांव जाकर जलसे कर रहे हैं।
आप किसान संघर्ष समिति के प्रधान हैं, लेकिन किसानों को ये जलसे करने की क्या जरूरत पड़ी?
देखिए जी, जो राकेश जी या चढूनी जी हरियाणा या पंजाब में कहीं जलसे कर रहे हैं, वो हमारे जो किसानों के हिसाब से सही नहीं है, क्योंकि हमारा हरियाणा और पंजाब का किसान तो पहले से ही इस आंदोलन के साथ खूब जुड़ा हुआ है। यदि उन्होंने ऐसा कुछ प्रचार करना है, किसानों को जोड़ना है, तो वो पश्चिम बंगाल में जाएं, वो केरला में जाएं, वो तमिलनाडु में जाएं, वो महाराष्ट्र में जाएं, वो गुजरात में जाएं, जहां जलसों की ज़रूरत है वहां जलसे करें। हरियाणा पंजाब में जलसों की कोई ज़रूरत नहीं है। इस जलसों से किसानों में और आम जनता में थोड़ा दुष्प्रभाव हो रहा है कि जैसे पहले राजनीतिक पार्टियां अपने जलसे करते थे, वैसे ही ये किसान जत्थेबंदियां के कुछ गिने चुने लीडर ये कर रहे हैं। लेकिन हम आपको बता दें, हम जो भी किसान इस आंदोलन के साथ आम जनता जुड़ी हुई है, हम जो पहले की कमेटी है इकतालीस मेंबरों की जो संयुक्त किसान मोर्चा बना हुआ है, उसके फैसलों से सहमत होंगे। यदि कल को कोई टिकैत या चढूनी या कोई भी इनमें से एक अपना फैसला सरकार के साथ सहमति या असहमति जताएगा, उसको हम सर्वमान्य नहीं मानेंगे। हम सर्वमान्य सिर्फ संयुक्त किसान मोर्चे की जो सरकार के साथ बैठ के मीटिंगें होंगी उसके फैसले को मानेंगे, उसके हिसाब से हमारा आंदोलन चलेगा जी। ये बात जनता के मन में पहले ही चला हुआ है। सारे हम भी जो भी किसान हैं, चाहे वो छोटे प्रधान ब्लॉक लेवल पे हों चाहे गांव लेवल पे हों, वो सब यही एक अपील करते रहे हैं और आगे से भी हम मीडिया से अपील करेंगे कि जिस किसी ने भी अपना जो दान देना है या दान वहाँ करके आना है, स्टेज पर कोई दान ना करें, क्योंकि स्टेज से कोई लंगर वगैरह नहीं चलता। स्टेज का जो प्रबंधक है वो सिर्फ उस पैसे को खर्चा जा रहा है, पता नहीं उसका बाद में कहाँ खर्चा होगा, क्या होगा, किस हिसाब से होगा। जो भी भाई, चाहे कोई किसान है, मजदूर है, नौजवान है, युवा है, कोई फॉरेन कंट्री से है, जो दान करना चाहता है वो दान करे, पानी का, सब्जी का, दूध का, अनाज का और इसमें खाने पीने की कोई भी राशन खुद अपने हाथ से लेकर उन बॉर्डरों पर वहाँ लंगरों में बांट के आए तो वो बहुत अच्छा दान होगा। जो स्टेज पे दान जा रहा है हम उसमें सहमत नहीं हैं जी। और पाँचवें दिन हमारे यहाँ से दूध का जो है हम सेवक लेके जाते हैं, ज़रूरी सामान लक्कड़ बालन भी हम यहाँ से पाँचवें दिन लेके जाते हैं। हमारे यहाँ गांव से, अब मेरे गांव से लगभग पच्चीस आदमी टीकरी बॉर्डर पर बैठे हुए हैं, जिसमें पांच मजदूर वर्ग से हैं और दो तीन लोग मुस्लिम वर्ग से भी हैं, बाकी हमारे किसान हैं सतारह अठारह। और पाँचवें दिन हमारा जो जत्था जाता है साथ में दूध, पानी, अन्य राशन सामग्री लेकर जहाँ से हर रोज़ पाँच दिन बाद जत्था रवाना होता है और लेके जाते रहेंगे। बात रही दान की, जो भी दान करना है वो खाने पीने के सामान में सीधा बॉर्डर पर जाके करें, पैसे के रूप में किसी को दान मत दें।
जो कानून बनाए हैं सो वो गलत हैं और हम कानून बदल के ही हटेंगे, उन्ना चिर पीछे नहीं हटेंगे जिन्ना चिर मोदी ये कानून को वापस नहीं लेगा। हम आपका कोई भी जितना मर्जी जोर लगाएंगे और वो भी आपका लगा ले, कानून हम वापस करा के हटेंगे।
ठीक।
शांत।
ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਤਾ, ਗਾਹਾਂ ਗਰਮੀ ਆਏਗੀ, ਗਰਮੀ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕੂਲਰ ਪੱਖੇ ਲਗਾ ਦੇਂਗੇ ਉੱਥੇ, ਜੱਗੀ ਲਗਾ ਦੇਗਾ, ਇੱਕ ਮੈਂ ਲਗਾ ਦੂੰਗਾ ਉੱਥੇ, ਸੰਗਤ ਔਖੀ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਹਾਂ, ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਨਾ।
ये आप लगातार अब चल रहा है आंदोलन, तो आगे कब तक चलने की उम्मीद है?
हाँ
कोई पता नहीं कितने चिर चल जाए, जिन्ना चिर मन के मन के बाई तक चलाई जाइए।
जब तक कानून नहीं रद्द होंगे जी।
आगे है ना, आगे सीजन का टाइम है, गर्मी आ रही है, इसमें आपकी क्या तैयारियां रहेंगी? जैसे दिल्ली बॉर्डरों पर अब तो सर्दी थी, टेंट लगा दिए थे, रजाई कंबल पहुंचा दिए थे, आगे की क्या तैयारियां रहेंगी?
ਨਹੀਂ, ਅੱਗੇ ਗਰਮੀ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਊਗੀ, ਜਿਵੇਂ ਕੂਲਰ ਹੋਣਗੇ, ਪੱਖੇ ਹੋਣਗੇ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਅੱਗੇ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਦੋਲਨ ਜਿਵੇਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਹੀ ਹੱਠ ਦਿਖ ਰਿਹਾ ਲੰਬਾ ਚੱਲੂਗਾ ਤੇ ਉਸੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਤਿਆਰੀ ਇਹ ਕਰਾਂਗੇ।
जब तक मर्जी चले उन्ना चिर ही हम जो भी चीज़ हो किसानों को ਲੋੜ ਪਵੇਗੀ, पक्खा, कूलर, एसी वगैरह कोई भी चीज़ की ਲੋੜ पड़ेगी वो हम सारी किसानों के वास्ते पूरी करेंगे। किसी चीज़ की भी कमी नहीं आने देंगे, जितना मर्जी लंबा चले।
चाहे हमारी जायदाद बिक जाए, कानून रद्द करवा के हटेंगे।
तो देखा दोस्तों आपने, आज हम तलवाड़ा के अंदर थे और किसानों का हौसला देखिए आप। इन्होंने कहा है अगर आंदोलन चाहे कितना भी लंबा चले, किसानों को दिल्ली बॉर्डरों पर जिस भी चीज़ की ज़रूरत होगी, कूलर, एसी, पंखे, किसानों को किसी चीज़ की भी कमी नहीं आने देंगे। इन्होंने कहा है चाहे किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो ये वहाँ पर उपलब्ध करवाएंगे। सरकार से कानून वापस करवा कर ही वापस घर आएंगे। तब तक आप देखते रहिए RealnewsHaryana।